इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Nulong 5 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल उच्च रक्तचाप यानी कि उच्च रक्तचाप के इलाज के लिए किया जाता है। यह कैल्शियम चैनल ब्लॉकर के रूप में जानी जाने वाली दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है जो रक्तचाप को कम करने में मदद करता है। यह दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है। यह एंजाइना यानी कि दिल से संबंधित सीने में दर्द को रोकने के लिए भी निर्धारित किया जा सकता है। Nulong 5 Tablet अकेले या अन्य दवाओं के साथ निर्धारित किया जा सकता है। खुराक आपकी स्थिति की गंभीरता पर निर्भर करता है। आप इसे दिन के किसी भी समय भोजन के साथ या बिना ले सकते हैं, लेकिन बेहतर होगा कि इसे हर दिन एक ही समय पर लें। जब तक आपके डॉक्टर ने सलाह दी हो तब तक इसे लेते रहें। इस दवा को अपने आप बंद न करें, भले ही आप अच्छा महसूस करें, क्योंकि उच्च रक्तचाप के अक्सर कोई लक्षण नहीं होते हैं। इससे किसी भी अचानक स्पाइक की पहचान करना मुश्किल हो जाता है और यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रहना, अपना वजन कम करना और स्वस्थ आहार खाने से भी आपके रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद मिलेगी। इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। सबसे आम Side effects में थकान, एडिमा यानी कि पैरों में सूजन, नींद आना, चक्कर आना, निस्तब्धता, दिल की असामान्य धड़कन यानी कि धड़कन और सिरदर्द शामिल हैं। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि इनमें से कोई भी आपको परेशान करता है या दूर नहीं जाता है। समूह की अन्य समान दवाओं की तुलना में पैरों या टखनों में सूजन और धड़कन जैसे दुष्प्रभाव गंभीरता में कम होते हैं। अध्ययनों से पता चला है कि इसका किडनी पर सुरक्षात्मक प्रभाव भी पड़ता है। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर, किडनी या दिल की कोई समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना होगा कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं, विशेष रूप से वे जो उच्च रक्तचाप या हृदय की स्थिति का इलाज करने के लिए उपयोग की जाती हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको नियमित रूप से अपने रक्तचाप की जांच करवानी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।